हाई ग्राइज कैसे हो सब लोग स्वाधत है आपका फ्लाइविल ओटो मार्स में यह गाड़ी सर्विस के लिए आई है सियाज वीडिया है देख सकती हो आप बोनेर ओपन गर के दिखाना हो तो डेख सकते हो इसका अज सर्विस करने वाले क्या क्या चीज करने वाले यह सर्विस में अभी मैं आपको एक्स्पिh में कर दुएगए वीडियो थोड़ा ब्रीफ ली डिस्कुस्शन दें देता हूं यह पोश्टन है यहाँ से की ओस्टनी फिलप होता है क्यूं यह सिंत ओस्दियों गोस्की पा और यहां से इंजिनOh TEFILL होता है विसकंदरेजर्टर यह की और इसक्य और सबस्ट खीर होता 맛 बीजिर्टाइट होता कि फौकस आह रोर माम open फैटर जलते happening माउंटिंग आती है यह राइट साइड का माउंटिंग है मैं सब ड्राइवर साइड बैठो गए तो ड्राइवर से यह राइट साइड हो गया राइट साइड का माउंटिंग है बीच में एक नीचे एक माउंटिंग रेता है केर बॉक्स का और लेफ्ट में एक माउंटिंग यह विजिबल है इसके लिए मैंने आपको यह माउंटिंग दिखा यह ABS का यूनिट है यह गाड़ी का साइरन है इसमें हम लोग देख सकते हो इसमें हम लोग वाइपर पाने डालते हैं विंचिल्ड वॉटर यह इसी का पाइप है यह गड़ी का इंजीन है यहाँ पर हम लोग ब्रेक फ्लुड डालते हैं मेक शुर अगर अबश्ली जिताने डिक फ्लूड में डॊटत्री लिखाएं कि लिए यह तो हमें हीप डॉर्टत्री का ही फ्लुड डालना है इसमें डॉर फ्लूड है यह गाड़ी का man heart इसको हम लोग ACU बुरते हैं यह's言 गाड़ी का यहां पर आप देख सकते हो थोड़ा कफिस्टेर है यह diesel filter है गाड़ी का इस में दिखादे तो इसका procedure स्टाट होकाक ब्रेख जेकइंग फर्स्ट हम लोग किसका करेंगे, ब्रेक चेक करना है मतलब, उसमें BY皆 है और उसके ब्रीक पाट करने वसे क्या रेता है, ब्रीक पैट्स क्यूँ चेक्क करने करें ते, व उसमें आपको बताओंगा है, अब इसका पेले टायर ओपन करेंगे, उसके बाद ब्रीक पैट चेक करेंगे हैं कि टायर ओपनिंग प्रोचेशर शालु है अब देख सकते हो चारो नग्डो स्लूज हो गए है कार लिफ्टिंग प्रोचेशर चलु है अब है कार लिफ्टिंग प्रोचेशर चलु है कि टायर ओपनिंग बाहर निकालेंगे अब देख पा रहे हो यह बीच का पोश्चेशर यह डिस्क है यह ब्रेक पैड यह ब्रेक पैड दोनों सब्रेक पैड लिफ्टिंग अभी ब्रेक क्लीनिंग प्रोचेशर चालु है ब्रेक पैड क्लीनिग देख सकते हो यह ब्रेक पैड है यह ब्रेक पैड है यह पॉलिश पेपर है इसके उपर अभी रब करेंगे इसको इस क्लीनिग प्रोचेशर चालु है झालु है मोट आहरे हैंग पालए के बाद अभी एर फिल्टर और अपर आध्या बें करीश इसे जाख अदफ तो यह नहीं पूरा नहीं कि इए कि पूरा खराब हो गया है इस इसका और कि अई अब यह ओल्ड ओइल फिल्टर नम लोग बाहर निकाल रहे है यह ओईल फिल्टर है देख सब्किलाएं इसमें अमलों को फिट करना है यह ओईल फिटर अभी अमलों को फिट करना है कि इसका ओरिंग है यह अब यह पर यह पुराना ओरिंग है यह पूरान ओरिंग है यह निकल के यह नया ओरिंग में फिक्स होगा इसके बाद यह ओईल फिल्टर उसके अंदर फिक्स होगा अब देख सकते हो ड्रेंड बोल्ट हो पी ओपन हो रहा है यह ओईल बहार आ रहा है अब इंजिनल फिटमेंड इंजिनल हम लोग गाड़ी में डालने हाले हैं आई अंगटनने तो आगशे अब देख सकते हो ब्रैंड न्यू इंजीन अब अभी गाड़ी में चाहरा है गाड़ी में अभी इंजीन ओयल, कूलन, केर ओयल, एर फिल्टर ये सब रिपलेस हो गया है ओयल फिल्टर भी रिपलेस हुआ है अभी गाड़ी पूरी तरिके से रेडी है अब देख सकते हो प्रॉपरली इंजीन कपर्मेंट प्रॉपरली क्लीन है कार इस रेडी फॉर दे डिलेवरी अभी कस्टमर के पास जाने वाली है साइट से भी देख सकते हो गाड़ी का सर्विसिंग हो गया है अभी गाड़ी का ट्राल ले रहा हो मैं All things are perfect सब कुछ perfectly हो गया है ट्राल पे हम लोग क्या चेक करते है जब गाड़ी का सर्विस होता है तो ट्राल पे ये चेक करना रहता है कि गाड़ी में इंजिन्सान बराबर है, कि नहीं है सेकंड चीज उसमें गाड़ी के अलाइन्मेंट कैसी है फ़र्ड चीज गाड़ी का ब्रेकिंग कैसा है ऐसे मुल्टिबल चीजेजें रहती हैं हम लोग को चेक करने रहती है टुट्राइल पे हम लोग यह सब चेक करते हैं यही ता दोस्तो आज के वीडियो में कैसा लगा वीडियो ब्लीज बताईए शेर कीजे, कॉमेंट कीजे and प्लीज, प्लीज, प्लीज सब्सक्राइब कीजे and अलसो अगर आपके पास कोई गाड़ी है जिसको सब्विस करना है या उसका कुछ भी प्रॉब्लम है आप मेरे से कॉमेंट सेक्शन में डिसकस कर सकते हो और मुझे मेल कर सकते हो चलिए दोस्तो मिलता हो नेक्स्ट वीडियो में तब तक बाई